हिंदी सिनेमा में जाने कितने ही कलाकार आए और चले गए। कुछ नाम कमा गए तो कुछ भुला दिए गए। कोई बड़े बड़े किरदार निभाकर भी नहीं पहचान बना पाया तो किसी ने छोटे छोटे किरदारों से हमेशा के लिए पहचान बना ली। ऐसी ही एक कलाकार थी leela mishra. Bollywood actress leela mishra. Leela mishra को आखिर कौन नहीं जानता। फिल्म शोले का एक फेमस सीन तो आपको याद ही होगा, जब धर्मेंद्र यानी कि वीरू पानी की टंकी पर खड़े होकर बसंती से शादी करने के लिए मौसी जी से पूछता है। ये सीन भला कौन भूल सकता है। ये मौसी और कोई नहीं बल्कि बेहतरीन अदाकारा leela mishra थीं। leela mishra को आपने कभी माँ, मौसी, चाची, मामी और नानी का रोल करते हुए जरूर देखा होगा, लेकिन सबसे ज्यादा लोग उन्हें उनके असली नाम से नहीं बल्कि फिल्म शोले की मौसी के नाम से ज्यादा पहचानते हैं। बॉलीवुड इंडस्ट्री में अब तक कई ऐसी फिल्में बनी हैं जो लोगों के दिलों पर सदियों तक राज करती रहेंगी, मगर अफसोस इस बात का है कि ऐसी फिल्में बहुत ही कम हैं जिसका हर एक किरदार इतनी खूबसूरती से रचा गया हो कि देखने वाला उसे कभी ना भूल सके। ऐसी एक फिल्म साल 1975 में आई थी जिसके डायरेक्टर थे रमेश सिप्पी और फिल्म का नाम था शोले। इस फिल्म की खासियत ये थी कि इसके गाने, डायलॉग, कहानी व हर एक किरदार ने दर्शकों के दिलों में अपनी ऐसी छाप छोड़ी, सदियों तक चाहकर भी लोग नहीं भूल सकेंगे। शोले की मौसी यानी leela mishra ने बॉलीवुड की फिल्मों में जान फूंकने का काम किया। अपने जमाने की मशहूर अभिनेत्री leela mishra का जन्म 1 जनवरी 1908 को हुआ था। इनके पिता उत्तर प्रदेश के गांव के बहुत बड़े जमींदार हुआ करते थे। अमीर घराने में पैदा होने के बाद भी लीला को शिक्षा दीक्षा नहीं मिल सकी। इसके पीछे वजह थी लीला के घर वालों की दकियानूसी सोच और विचार। इसी वजह से लीला की शादी भी बहुत जल्दी हो गई। मात्र 12 वर्ष की उम्र में लीला की शादी बनारस में रहने वाले शख्स राम प्रसाद मिश्रा से करा दी गई। शादी के कुछ ही साल बाद leela mishra दो बेटियों की मां भी बन चुकी थीं। leela mishra शुरू से ही धार्मिक ख्यालों वाली रही हैं और उनके पति भी आजाद किस्म के व्यक्ति थे। उनके पति मुंबई आते जाते थे। वह सिनेमा में काफी रुचि रखते थे, इसीलिए उन्हें जब भी मौका मिलता वह फिल्मों में साइलेंट रोल्स किया करते थे। एक बार की बात है जब राम प्रसाद के घर एक मित्र मामा शिंदे उनके घर आए हुए थे। तब उन्होंने leela mishra को पहली बार देखा और देखते ही कहने लगे कि लीला को फिल्मों में काम करना चाहिए, लेकिन लीला ने उनकी बात से साफ इनकार कर दिया। जब उनके पति ने उनको फिल्मों में काम करने के लिए समझाया तो वो मान भी गईं, लेकिन लीला की फिल्मों में काम करने की बस दो शर्तें थीं। पहली ये कि वो किसी भी फिल्म में रोमांटिक रोल्स नहीं करेंगी और दूसरी शर्त ये थी कि वो कभी भी सिर से पल्लू नहीं उतारेंगी। अपने मामा शिंदे की बात को मानकर राम प्रसाद और leela mishra बॉम्बे चले गए। वहां पहुंचकर दोनों ने अपनी अदाकारी शुरू की और फिल्मों में काम करने लगे।
इन दोनों की पहली फ़िल्म साल 1936 में आई थी, जिसका नाम था सती सुलोचना। इसमें रामप्रसाद ने रावण का किरदार निभाया था और leela mishra ने मंदोदरी का रोल अदा किया था। इस फ़िल्म में काम करने के लिए रामप्रसाद को डेढ़ सौ रुपये महीना मिला करता था और leela mishra को पाँच सौ रुपये महीना मिलता था। इसके पीछे का कारण ये था कि उस जमाने में बोलती हुई फ़िल्में बनती थीं और उन फ़िल्मों में महिलाओं के किरदार भी पुरुष ही निभाया करते थे। leela mishra फ़िल्मों में अक्सर माँ, मौसी, नानी और चाची वाले किरदारों में ही नज़र आती थीं। ऐसे में लोगों के मन में सवाल उठने लगे कि इतनी सुंदर अभिनेत्री ने अपनी जवानी के दिनों में भी रोमांटिक सीन्स क्यों नहीं किए? और ऐसा नहीं था कि उन्हें रोमांटिक सीन्स बतौर अभिनेत्री का रोल अदा करने का मौका नहीं मिला। ऐसा कहा जाता है कि उन्हें शुरुआती दिनों में कुछ फ़िल्में ऑफ़र हुई थी जिनमें उनका किरदार लीड रोल में था, लेकिन उन्हें किसी और आदमियों का छूना बिल्कुल भी पसंद नहीं था, इसलिए उन्होंने कभी भी लीड रोल नहीं किया। फ़िल्म शोले की मौसी यानी leela mishra ने अपने लगभग पाँच दशक तक चले करियर में साठ से अधिक फ़िल्मों में काम किया था। इनमें अनमोल घड़ी, आवारा, प्यासा, लाजवंती, शोले, पहेली, चश्मे बद्दूर, नदिया के पार, प्रेम रोग जैसी फ़िल्में शामिल हैं। उनका कामकाज आज तक लोगों के दिलो दिमाग में जीवित है। शोले के अलावा फ़िल्म नानी माँ में भी निभाए गए उनके किरदार ने खूब सुर्खियाँ बटोरी थीं। इसी फ़िल्म के लिए एक्ट्रेस leela mishra को पहली बार तिहत्तर साल की उम्र में बेस्ट एक्ट्रेस के अवार्ड से सम्मानित भी किया गया था। leela mishra ने बॉलीवुड के अलावा भोजपुरी सिनेमा में भी काम किया था और अपने शानदार अभिनय से लोगों के दिलों में जगह बना ली। करीब 50 सालों तक फ़िल्मों के लिए अपना सब कुछ न्यौछावर करने वाली leela mishra का निधन 17 जनवरी 1988 को हार्ट अटैक की वजह से हुआ था।